नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. घर के मंदिर में आप दिया भी जलाते होंगे और धूप भी दिखाते होंगे और इन सभी चीज़ों को जलाने के लिए आप माचिस का व्यवहार करते हैं। लेकिन क्या आपको पता है, घर के मंदिर में रखा माचिस कहीं ना कहीं आपके जीवन में नकारात्मक चीज़ों को घोल देता है। तो आज हम बात करेंगे कि मंदिर में माचिस क्यों नहीं रखना चाहिए और आप भी अपने घर के मंदिर में माचिस रखते हैं तो आखिर क्या करें, कैसे इन दोषों से बचें। पूजा करने के बाद जली हुई माचिस वहीं पर आप फेंक देते हैं तो फिर आपको ये वीडियो के अंत तक बना रहना क्या आवश्यकता है, क्योंकि घर के मंदिर से जुड़ी कुछ ऐसी बातें हैं जिसका आपको ध्यान जरूर रखना चाहिए, वरना आपको पूजा का फल पूरा नहीं मिलता। अब जैसे आपने घर में पूजा कर ली और जली हुई माचिस की तीली वहीं पर नहीं फेंकें। जो आपके मंदिर में मुरझाया हुआ पुष्प है, जली हुई रुई की बाती है, उसको तुरंत हटाएं, क्योंकि अपने पूजा स्थान को हमेशा साफ भी रखना है और घर में पूजा में बिखरी हुई जली हुई माचिस की तीली भी नहीं फेंकनी चाहिए, नहीं रखनी चाहिए घर के अंदर नहीं। जैसे ही आप दीपक जलाते हैं, माचिस की तीली डस्टबिन में डालें और मंदिर के आसपास कहीं भी ना फेंकें। माचिस के स्थान पर आप चाहें तो लाइटर का प्रयोग कर सकते हैं, ये सर्वोत्तम होगा। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, घर में माचिस रखनी तो चाहिए, क्योंकि माचिस नहीं रहेगा तो कैसे आप जलाएंगे, पर माचिस रखने के कुछ नियम होते हैं। अगर आप पूजा स्थान पर माचिस रखते हैं तो किसी कागज़ या कपड़े में लपेट के या किसी डब्बे में डाल कर रखें, डायरेक्ट मत रखिए, नहीं तो नकारात्मक ऊर्जाएं फैलेगी। और घर के मंदिर को जितना साफ रखेंगे उतना ही अच्छा है। पूजा घर में क्या नहीं रखना चाहिए, देखिए बासी हो चुका पुराना फूल जो है, माला है, अगरबत्ती है, अगरबत्ती की राख है, यहाँ तक कि बांस से बनी अगरबत्ती भी यूज़ नहीं करनी चाहिए, नहीं तो नकारात्मक ऊर्जा ज़्यादा परेशान करेगी, घर में परेशानियाँ आएगी, पूजा का फल नहीं मिलेगा। अपने घर के पूजा स्थान पर उग्र देवता की फ़ोटो भी नहीं रखनी चाहिए। सॉफ्ट मुद्रा यानी सौम्य मुद्रा में जो भगवान की तस्वीर है उसी को रखें और खड़ी हुई माँ लक्ष्मी और हनुमान जी का तस्वीर तो भूल कर भी ना रखें। पूजा घर में माचिस और जली हुई माचिस की तीली भूल कर भी ना रखें, वरना आपके घर में आपको एक तो पूजा का फल नहीं मिलता और नकारात्मक ऊर्जाएं बढ़ जाती हैं। दीपक के लौ का रंग भी बताता है कि आपकी पूजा स्वीकार हुई या नहीं। इसके बारे में हम जल्दी वीडियो लेकर आएंगे। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।